इसका एक प्रदान मंत्री होके इतने जूट बोल रहे हैं हमको खुद को शर्माती है आज 45 साल में 45 साल में सबसे बड़ा अनेंप्लॉमेंट उनके जमाने में हो गया है इंडी के मतलब ही है नौन डाटा अवेलेबल के पास कोई डाटा नहीं है वो सच बात बता नहीं सकते और उसके वो जूट बोलने जाते हैं देश का एक प्रदान मंत्री होके इतने जूट बोल रहे हैं हमको खुद को शर्माती है और वो चूट दबा के बोलते हैं जोर से बोलते हैं कि वो सच बने यही उनकी बार बार इच्चा है जूट बोलके सच दिखाना और दूसरा बेरोजगार इतनी है कि पहले यूपिये के सरकार में टू पॉइंट टू बेरोजगारी थी कि आज पैटाली साल में पैटाली साल में सबसे बड़ा अनेंप्लॉमेंट उनके जमाने में हो गया है और ये नहीं मैसूश कर रहे है कि अनेंप्लॉमेंट वो अगर पूछे तो वो बुवलते कि प्राविडैंट फंड में इतने रोजिस्टर होगे ESI में इतने रोजिस्टर होगे यह नहीं यहाओ अगर हैसो नौक्रियां कम करके जादा लोग कैसा प्राविडैंट पॉंड में ESI में रेइस्टर होते हैं जो है वही लोगों को अगर आप रेइस्टर करके यह बताते हैं कि increase हुआ employment तो गलत है आप employment exchange से नंबर लो आपको पालूम होता है मैं यह कहूंगा कि NDA के मतलब ही है नौन डाटा अवेलेबल नौन डाटा अवेलेबल उनके पास कोई डाटा नहीं है वो सच बात बता नहीं सकते और उस पे जूट बोलने जाते हैं